नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। बालों का गिरना एक आम समस्या है। इसका मुख्य कारण प्रदूषण, धूल, गलत खान पान, खराब लाइफ स्टाइल या केमिकल वाले प्रोडक्ट हो सकते हैं, जैसे हेयर ऑयल, हेयर शैम्पू, ये चीज़ें। और कई बार तनाव भी इसका एक कारण होता है। तनाव के कारण भी हमारा हेयर फॉल होता है। हालांकि हम सभी जानते हैं कि बाल हमारी पर्सनैलिटी को पूरी तरीके से चेंज कर देते हैं। आप कई बार अगर शीशे के सामने खड़े होते तो अपने डिफरेंट डिफरेंट हेयर स्टाइल करके देखें, आपको एक अलग ही लुक देखने को मिलेगा अपना। किसी कारण से आपके बाल गिर रहे हैं, आपको हेयर फॉल की समस्या हो रही है, तो आप अपना कॉन्फिडेंस लेवल कम ना होने दें। आपको हमेशा अपना कॉन्फिडेंस बनाए रखना है, क्योंकि कई बार हेयर ना होना, गंजा होना भी एक आपको एक अच्छा लुक दे देता है, आपकी पर्सनैलिटी को डेवलप कर देता है। जैसे कि विन डीजल जो हॉलीवुड सुपरस्टार है, उनको देख लीजिए आप, वो अपने हेयर नहीं होने के बाद भी एक हैंडसम सुपरस्टार के रूप में सबके सामने है। लेकिन आज के इस वीडियो में आप, मैं आपको हेयर फॉल को लेकर पैनिक करने के लिए या आपको बार-बार हेयर फॉल के बारे में बताने के लिए ये वीडियो नहीं बना रही हूँ। इसमें मैं कुछ ऐसे तरीके आपको बता रही हूँ जिससे आप अपने हेयर की केयर कर सकें और हेयर फॉल की समस्या से बच सकें। इस वीडियो में मैं आपको हेयर फॉल की जो मेडिसिन बताने जा रही हूँ, हेयर फॉल से रिलेटेड जो भी सोल्यूशन बताने जा रही हूँ, बहुत ही आसान है और हमारे किचन में अवेलेबल है, जिसका इस्तेमाल आप आसानी से कर सकते हैं और बहुत ही ईजी इसका यूज भी है। हालांकि इससे पहले भी मैं इस बारे में वीडियो बना चुकी हूँ, वो वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले हम ये बात जान लें कि हमारे बालों के गिरने की समस्या क्या है और इसको हम कैसे बचा सकते हैं। हमारे बालों के लिए कौन-कौन से विटामिन ज़रूरी हैं या हमें कौन-कौन से ऐसी डाइट लेनी चाहिए जिससे हमें ये समस्या ना हो। उसके बाद हम बात करेंगे जो इस टॉपिक में मैं आगे आपको बताते जाऊंगी। बालों के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है विटामिन डी का सेवन करना, vitamin E, vitamin D, calcium युक्त डाइट जैसे कि फैटी फिश, अंडा, दूध, संतरा, आंवला, मशरूम, जो भी आपको विटामिन कैल्शियम के सोर्स मिलते हैं, ग्रीन वेजिटेबल, दालें, एवाकाडो, ये सारी चीज़ें आप अपनी डाइट में शामिल करें और इनको एक डेली रूटीन में अपना डेली रूटीन में इनको डेली यूज करते रहें। अब बात करते हैं जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको बता रही हूँ, इसे आप आसानी से अपने किचन में ही तैयार कर सकते हैं और इसके लिए आप अगर आप चाहें तो आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट है ऑनियन हेयर ऑयल। जी हाँ, प्याज का तेल। ऑनियन को अपने हेयर पे अप्लाई करने का फर्स्ट तरीका तो यह है कि आप ऑनियन को कद्दूकस करें और इसको किसी पतले कॉटन के कपड़े से या छन्नी से छान लें और किसी रुई या फिर कॉटन के कपड़े से अपने हेयर पे इस रस को लगा लें। लगभग एक आधा घंटा रखने के बाद अपना हेयर वॉश कर लें।
दूसरा तरीका है आप घर पर ही ऑनियन ऑयल तैयार करें। पहला तरीका था ऑनियन जूस, दूसरा तरीका है ऑनियन हेयर ऑयल। इसके लिए आप ऑनियन के छोटे-छोटे टुकड़े करें और उन्हें किसी भी अच्छे ऑयल में, जैसे आंवला तेल है, बादाम तेल है या फिर कोकोनट ऑयल है, उसमें आप अच्छे से इसको पका लें। जब ये पक जाए तो इसे छान कर स्टोर कर लें एक या दो दिन के लिए। और जब भी आप हेयर वॉश करें उससे कुछ घंटे पहले या फिर अगर आपको इसकी स्मेल से कोई दिक्कत नहीं है तो एक रात पहले अपने हेयर पर अप्लाई कर लें। क्योंकि अगर आप ऑनियन हेयर ऑयल या ऑनियन जूस का यूज करने के बाद बाहर जाते हैं, मार्केट में जाते हैं या फिर आप कोई और काम करते हैं तो इसकी स्मेल बहुत तेज़ होती है, जिससे आपको भी दिक्कत हो सकती है और आपके आसपास के लोगों को भी दिक्कत हो सकती है। इसलिए इसे जब भी हो, इसलिए इसे जब भी हो आप एक घंटा या फिर आप जब फ्री हो उस टाइम पे ही यूज करें। हेयर ऑयल तैयार करने का तीसरा तरीका यह है कि आप प्याज के बीजों का भी हेयर ऑयल बना सकते हैं, जिसे कलौंजी का तेल कहते हैं। कलौंजी के जो बीज होते हैं प्याज के ही बीज होते हैं। इनको आप किसी भी ऑयल में, जो भी ऑयल आपको अच्छा लगता है या जिस ऑयल का आप रेगुलर यूज करते हैं उस ऑयल में आराम से कुछ समय के लिए पकाएं और अच्छे से छान के इसको स्टोर कर लें। इसे आप लगभग एक हफ्ता या पंद्रह दिन तक रख सकते हैं स्टोर करके। और जब भी आपको हेयर वॉश करना है उससे एक रात पहले अपने हेयर पर अप्लाई करें और दूसरी सुबह गुनगुने पानी से और अच्छे शैम्पू से हेयर वॉश कर लें। तो ये था आज का हमारा ऑनियन हेयर ऑयल के विषय में डिटेल में वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो या इसमें से कोई भी पॉइंट आपको यूजफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें। इसके साथ ही आप इस वीडियो को अपने साथियों के साथ भी शेयर करें जिससे ये इम्पोर्टेंट जानकारी उनको भी मिल सके। साथ ही अगर आप हेयर से रिलेटेड या स्किन से रिलेटेड कोई भी जानकारी जानना चाहते हैं तो आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen dot com पर विजिट करें। ब्लॉग का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर मैं हेल्थ से रिलेटेड जानकारियाँ साझा करते रहती हूँ। अगर आपको किसी भी टॉपिक पर कोई समस्या है या आप अपना कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। आपके कमेंट मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपके कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं ऐसी वीडियो बनाने के लिए। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अपनी राय कमेंट के माध्यम से दें। Thank you.